बात करते हैं kark rashi की। जो kark rashi के जातक हैं उनके लिए आज का दिन काफ़ी अच्छा। आज आपको सरकारी नौकरी, उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है। आज आपको अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाने की जरूरत है। जरूरतमंद लोगों की मदद करें, सफलता का योग बन रहा है। विद्यार्थियों के लिए कालखंड बहुत अच्छा है। आपके करियर में विस्तार होगा, पारिवारिक स्थिति शानदार होगी, नए प्रकार का कार्य करेंगे। माता के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता हो सकती है और उनके स्वास्थ्य में उत्तरोत्तर सुधार होगा। और आपने क्या करना है कि आज छोटी छोटी बात को लेकर परेशान हो जाते हैं, कोई नया कार्य करते तो बीच में ही छोड़ देते हैं, ऐसा न करें। आज आपको सावधानी क्या बरतनी है, आलस्य का परित्याग करें। उपाय क्या करना है, ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। भगवान भोलेनाथ को जलाभिषेक करना आपके लिए बेहतर होगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, कौन सा दिन है, कौन सा तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, ये सारी बातें हम आपको बताऊंगा। आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे, इससे आपको क्या लाभ होगा, ये भी बताऊंगा। बारह राशियों के भी बारे में आपको विस्तार से बताऊंगा कि आज कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, कौन पुलिस सेवा में जाएगा और कौन भूमि भवन खरीदेगा, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में सहनाई बजेगी, किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, ये सारी बात बताऊंगा। सावधानियां क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है, ये भी बताऊंगा। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 15 July 2024, दिन है सोमवार, तिथि है नवमी, स्वाति नक्षत्र है, सिद्धि योग है, बालोकरण है, सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के तैंतीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के बीस मिनट पर, चंद्रोदय होगा दोपहर एक बज के छियालीस मिनट पर, चंद्रास्त होगा अगले दिन बारह बज के चौवालीस मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा तुला राशि में। शुभ मुहूर्त है सवेरे ग्यारह उनसठ से लेकर के दोपहर बारह बज के चौवन मिनट तक।
राहु काल है सवेरे सात बज के सोलह मिनट से लेकर के नौ बजे तक। पूर्व दिशा का दिशाशूल है। आपको ध्यान रखना है कि आज चंद्रमा है तुला राशि में, तो जब तुला राशि में चंद्रमा हो तो व्यक्ति को संपूर्ण प्रकार का सुख मिलेगा। वाहन, गाड़ी, घर खरीद सकते हैं। आपका दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी और आज आपका चतुर्दिक विकास होगा। राहु काल में कोई भी नया कार्य न करें। दिशाशूल में यात्रा करने से बचें। अगर छोटी दूरी की यात्रा है तो दही गुड़ खा के यात्रा कर ले, कोई आपका यात्रा आनंददायक हो जाएगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम पार्वती पतये नमः। यह जो महामंत्र है भगवान भोलेनाथ का है। अगर आप भगवान भोलेनाथ की आराधना करते हैं तो आपको संपूर्ण प्रकार का सुख मिलता है, धर्मार्थ कार्यों में रुचि बढ़ती है, आध्यात्मिक विकास होता है, सुख के संसाधनों में वृद्धि होती है और भगवान भोलेनाथ की कृपा कृपा आपके परिवार पर बरसती है। आप क्या करें कि रुद्राक्ष का माला ले लें और उससे भगवान भोलेनाथ का मंत्रों का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा।